Hello friends, welcome to study capsule. Study capsule में आपका स्वागत है दोस्तों। अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, इससे आपको हमारे लेटेस्ट वीडियोस का अपडेट मिलता रहेगा। सब्सक्राइब के बाजू में एक बेल का साइन होगा, वहाँ पे ज़रूर क्लिक कीजिएगा, उससे जब भी हम वीडियोस अपलोड करेंगे आपको उसका नोटिफिकेशन तुरंत आ जाएगा। वीडियोस को लाइक ज़रूर कीजिए और शेयर करना ना भूलिए। अगर आपको कोई भी क्वेरी हो रिगार्डिंग your study तो प्लीज़ आप हमें मेल कर सकते हैं। हमारा ईमेल आईडी है studycapsule15@gmail.com और आप हमें Facebook पे भी फॉलो कर सकते हैं। हमारा Facebook पेज है www.facebook.com/studycapsule। So friend, आज का हमारा इंपॉर्टेंट टॉपिक है IBPS clerk mains complete analysis. आज का जो एग्जाम हुआ IBPS क्लर्क का दो, 2016 का जो ऐड थी उसका आज मेंस हुआ। प्रीलिम्स का, का जो कट ऑफ था 60 मार्क्स, उस हिसाब से हमने ये सोचा ही था कि एग्ज़ाम बहुत टफ होने वाला है, क्योंकि एक घंटे के अंदर एक वन आवर का एग्ज़ाम था, उसमें हंड्रेड क्वेश्चन थे, उसमें से अगर सिक्सटी का कट ऑफ लग रहा है, it means that कि सारे जो भी बच्चे, जो भी उनका एक्यूरेसी और उनका अटेम्प्ट अच्छा रहा होगा, और जो स्कॉलर मतलब उन्होंने उन्होंने जो जिन लोगों को सिलेक्ट किया था उनका अटेम्प्ट सिक्सटी के ऊपर ही होगा, तभी तो सिक्सटी का कट कट ऑफ लगा है और वो पास होके मेंस के लिए आए। सो जो भी सारे आज मेंस को क्वालिफाई हो गए वो सारे के सारे उस लेवल के बंदे होंगे, इसलिए उनको चुनने के लिए, उनको सिलेक्ट करने के लिए इंटरव्यू इंटरव्यू तो नहीं था, क्योंकि पूरा एग्ज़ाम जो था आज का वो मेंस के ऊपर डिपेंड था। तो that's why exam tough आने वाला था। अगर इजी हो जाता तो सारे लोग 170 180 अटेम्प्ट कर लेते थे, तो फिर दिक्कत हो जाती थी। सो इस बार इस साल वैकेंसी भी बहुत कम थी। सो ये जो पूरा सिनेरियो आज हम डिस्कस करने वाले हैं, और नए साल के आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं, happy new year to you all of you. So शुरू करते हैं आज। पहले तो हम देखते हैं, कंप्लीट एनालिसिस करने वाले हैं इस वीडियो में, और आगे की स्ट्रेटेजी भी बताने वाले हैं आपको कि आपने क्या करनी चाहिए। आपका अगर अच्छा पेपर नहीं गया होगा, अगर कोई सेक्शन आपको टफ गया होगा तो आपको क्या करना पड़ेगा, पूरा एनालिसिस करते हैं। चलिए शुरू करते हैं। पहले तो आपको पूरा सिनेरियो बता देता हूँ कि हर सेक्शन वाइज जो भी सेक्शन थे और सेक्शन में कितना टाइम एलोकेट किया था उन्होंने। जैसे कि रीजनिंग 50 मार्क्स के लिए था दोस्तों, लेकिन फ्रेंड्स 50 मार्क के लिए था, लेकिन इसमें 40 क्वेश्चन थे। ओके, 40 क्वेश्चन थे। English 40 question for 30 marks, quantitative aptitude 50 marks के लिए था, लेकिन इसमें भी 40 क्वेश्चन थे। ठीक है, तो इन दोनों में पचास मार्क के लिए लेकिन चालीस चालीस क्वेश्चन थे। और general awareness 40 marks, computer awareness का वेटेज था 20 मार्क्स, लेकिन उसमें भी क्वेश्चन थे 40। सो कंप्यूटर को 20 मिनट्स थे, जनरल अवेयरनेस को 25 मिनट्स, और क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड और रीजनिंग को वेटेज 50-50 है, लेकिन उसको था टाइम 30 मिनट 30 मिनट। तो टोटल 135 मिनट का एग्जाम था और उसमें आपको 200 क्वेश्चन थे। सो देखा जाए तो आपको 15 मिनट्स, अभी तक के रेगुलर टाइम में आपको 120 मिनट्स मिलते थे 200, लेकिन इस फर्स्ट टाइम ये टाइम अलॉट किया था उन्होंने, आपको स्पेसिफिक टाइम में स्पेसिफिक आपको वही सेक्शन सॉल्व करना था, क्योंकि बहुत बार ऐसा हो जाता है, लास्ट टाइम भी ऐसा हुआ था, हर बार ऐसा ही होता है कि अगर आपके कोई रीजनिंग में या क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड में आपकी कमांड है तो आप ज़्यादा समय उसमें लेके थर्टी मिनट्स यहाँ पे बताया गया है, उन्होंने अलॉट किया है, लेकिन आप इसमें फोर्टी, फोर्टी फाइव मिनट्स लेके आप आपका अच्छा स्कोर कर, कर सकते थे। और हमेशा बच्चे वही करते थे, स्टूडेंट्स वही करते थे। तो दैट्स वाई उन्होंने टाइम अलॉट कर दिया कि आप, उन्होंने पूरा एवरेज कर दिया कि आपको हर सेक्शन एवरेज आपको अटेम्प्ट करना पड़ेगा। तो चलिए देखते हैं, ये तो पूरा ओवरव्यू हो गया कि कितने मार्क्स के लिए था और कितने मिनट्स थे आपको। लेकिन आज का जो टॉपिक था एक जनवरी 2016 को जो मेंस हुआ IBPS क्लर्क का 2016 का, उसका देखते हैं। सेक्शन वाइज देखा जाए तो english लैंग्वेज ये गुड अटेम्प्ट हमने एक डिसाइड किया है out of 200, okay, out of 200 ये, अ, 123 to 128 जो गुड अटेम्प्ट बता रहे हैं। सो हमने ये कहाँ से आपको बता रहे हैं, क्योंकि जो स्टूडेंट्स हमारे हमें मेल किया है, हमें कमेंट्स किए, हमें जिन लोगों ने भी मेल किया उनका अटेम्प्ट, ये सारे ओवरव्यूज़ देख के हम ये आपको बता रहे हैं कि english लैंग्वेज में जो आउट ऑफ गुड अटेम्प्ट बताया गया वो 17 से 22 में बचा बताया गया है। रीजनिंग सेक्शन के अंदर बताया है 16 से 21 के बीच में गुड अटेम्प्ट बताया गया है। क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड के बीच में 15 से 19 के बीच में बताया गया है। कंप्यूटर अवेयरनेस के, के टॉपिक को 24 to 28 और जनरल अवेयरनेस को 23 to 27। Means overall cut off जो गुड अटेम्प्ट बताया गया है वो बताया गया है 123 to 128 के बीच में। सो, इसमें वेरी हो सकता है, ये कुछ ये हमारा अजम्पशन है, ये जिस तरह हमें आप स्टूडेंट्स ने बताया उस तरह से हम आपको बता रहे हैं। और जो आज का एग्जाम का पूरा अगर ओवरव्यू देखा जाए तो उस हिसाब से था। इसमें वेरी ऐसा हो सकता है कि अगर आपका कंप्यूटर, आप आईटी बैकग्राउंड से हो तो आप इसमें 5-10 मार्क ऐड कर सकते हो। मतलब अगर 40 मार्क्स के लिए 40 क्वेश्चन पूछे जाते हैं 20 मार्क के लिए, तो अगर आपने इसमें से आपके 36 बराबर आते हैं या फिर मतलब उसमें आप 2 डिवाइड कर लीजिए उसको, उस आंसर्स को, ठीक है, उस करेक्ट, करेक्ट आंसर्स को। सो उस हिसाब से आप इसमें 5-10 मतलब 30 से 35 आपके करेक्ट पकड़ लीजिए। और जनरल अवेयरनेस अगर आपने हमारे वीडियोस देखे होंगे या फिर आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ते होंगे, सो अगर आप 30 to 35 के बीच में आपका अटेम्प्ट होता है, सो आपका ओवरऑल टोटल अटेम्प्ट भी आपका वेरी हो सकता है। सो अगर इधर आपका जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर में अगर आपका अटेम्प्ट ज़्यादा होता है, मोस्टली जनरल अवेयरनेस, क्योंकि क्या होता है ये टर्निंग फैक्टर हो जाता है। कंप्यूटर में तो आपका डिवाइडेड बाई 2 हो जाएगा, 40 क्वेश्चन डिवाइडेड बाई 2 मतलब आपके वेटेज जो है वो 20 मार्क्स के लिए पूछा जाता है। लेकिन english रीजनिंग और क्वांट ये बहुत ही मतलब मॉडरेट लेवल का आया था, ज़्यादा टफ नहीं बोलूँगा, मॉडरेट। जिन जिन लोगों ने अलग तरीके से सोच के या फिर आ, उनकी ज़्यादा प्रैक्टिस थी तो ऐसा तो नहीं बोलूँगा, लेकिन अगर उनका अच्छा गया होगा ये सेक्शन, और अगर नहीं अच्छा था उनका, अगर किसी की english नहीं तो वो जनरल अवेयरनेस में, जनरल अवेयरनेस सेक्शन में उन्होंने कवर कर लिया होगा। सो चलिए देखते हैं, ये तो हमने बता दिया कि गुड अटेम्प्ट आपके क्या हो, आपके होने, अगर ये आपके गुड अटेम्प्ट इतने हैं तो आप खुद को सिक्योर मान सकते हैं। ऐसा मान के चलिए कि हाँ आपके कोई चांसेस है, क्योंकि इस बार इंटरव्यू नहीं है, लास्ट टाइम भी नहीं थे, लेकिन लास्ट टाइम क्या हुआ था, आफ्टर एग्जाम आपको पता चला था कि इंटरव्यू होने वाले हैं या नहीं होने वाले। लेकिन इस बार सारे लोगों को, सारे स्टूडेंट को पता था कि इस बार 100% इंटरव्यू नहीं है। सो दैट्स वाई काफ़ी अच्छा अटेम्प्ट किया होगा हर बच्चों ने। सो देखते हैं आज का हमारा, हम सेक्शन वाइज देखते हैं। अभी अभी हमने तो ओवरलुक लुक कर लिया, अभी देखते हैं क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड जो 40 मार्क्स के लिए पूछा गया था और इसका वेटेज था 50, ठीक है, अ, 50 मार्क्स के लिए 40 क्वेश्चन। सो डेटा सफिशिएंसी के 5 क्वेश्चन पूछे गए। क्वाड्रेटिक इक्वेशन, दोस्तों क्वाड्रेटिक इक्वेशन पूछा गया IBPS क्लर्क में, अभी तक नहीं पूछा गया था, बस PO में। तो आप जस्ट इसमें एक आप सोच सकते हैं कि अभी तक क्लर्क में क्वाड्रेटिक इक्वेशन कभी पूछा नहीं गया था, फर्स्ट टाइम क्वाड्रेटिक इक्वेशन पूछा गया है। सो ये PO, PO लेवल के लिए आता है, ठीक है, प्रोफेशनल ऑफिसर जो स्केल 1 का पोस्ट होता है उसके लिए आता है। सो क्वाड्रेटिक इक्वेशन पूछा गया। डेटा इंटरप्रिटेशन 10 मार्क के लिए पूछा गया, उसमें 2 सेट थे, एक सेट इजी वाला था और दूसरा मॉडरेट टू डिफिकल्ट था, ठीक है। Miscellaneous question means, uh, speed and time, profit loss, time and work, average, ages, इसके ऊपर 15 क्वेश्चन पूछे गए और नंबर सीरीज 5 मार्क के लिए पूछे गए थे। सो काफ़ी लोगों ने जिनका नंबर सीरीज अच्छा है, जिनका प्रैक्टिस अच्छा है, ये तो नंबर सीरीज ऐसा नहीं है कि आपको बस लॉजिक होता है, आपको पता होता है कि, अ, स्क्वायर कर लिया, किसी नंबर का एडिशन कर लिया तो आपको आ जाता है। नंबर सीरीज का प्रैक्टिस आपको कम से कम आप, आप 500 के 1000 के ऊपर जब आप नंबर सीरीज कॉल करते हो तभी आपका कमांड आ पाता है। सो अगर आप इस तरह से आपकी पढ़ाई करते हो, डेटा इंटरप्रिटेशन, क्वाड्रेटिक इक्वेशन, अगर ये, ये सारी चीज़ें जो भी थी वो मॉडरेट टू डिफिकल्ट थी। बस यही आपको बताना था कि अगर आप 40 में से आपका अटेम्प्ट जो मैंने फ-, पहले बताया उतना अगर आपका है तो आप खुद को सेफ मान के चलिए। तो सो, मो-, टोटल क्वांटिटेटिव एप्टीट्यूड का जो पेपर था वो मॉडरेट टू डिफिकल्ट था। आगे चलिए, आगे देखते हैं english लैंग्वेज वो जो कि डिफिकल्ट बताया गया था, जैसे कि रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन फर्स्ट मतलब 2 पैराग्राफ पूछे गए 8-8 मार्क के लिए, ठीक है, 2 पैराग्राफ पूछे गए। न-, नॉर्मली नहीं तो, अ, स्टोरी बेस एक ही पैराग्राफ पूछा जाता है और क्लोज टेस्ट पूछी जाती है, लेकिन इस बार क्लोज टेस्ट नहीं थी, ठीक है, क्लोज टेस्ट नहीं थी, 2 रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन पूछे गए थे, स-, कम से कम सात आठ सात आठ मार्क के लिए दोनों, मतलब एक 16 मार्क के लिए सेंटेंस फिलर्स थे, पैराजम्बल था, एरर, एरर थोड़े अलग तरह के पूछे गए थे, सेंटेंस करेक्शन था 4 मार्क के लिए, word formation odd me out question थे 8 मार्क के लिए, पैराग्राफ कंप्लीशन था, टोटल 40 मार्क्स के लिए जो पूछे गए था, ओवरऑल पेपर था डिफिकल्ट। जो रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन थे, जो पैसेज अब तक आते थे, क्लोज टेस्ट जो आता था वो स्टोरी बेस आता था IBPS क्लर्क के एग्जाम में, लेकिन इस बार जीडीपी से रिलेटेड जो भी फाइनेंशियल इंक्लूजन से रिलेटेड आते थे, अगर आप डेली न्यूज़पेपर पढ़ते हो, इंडियन एक्सप्रेस, द हिंदू, जो भी न्यूज़पेपर आप पढ़ते हो, अगर आपका english का, english की रीडिंग अच्छी है तो आपको वो अच्छा गया होगा। ये ऐसी बात नहीं होती है english की रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन हो गया या कोई भी चीज़ की आप एग्जाम से पहले 10 दिन कर ले, 1 महीना कर ले तो आप इसमें पास हो जाओगे। हाँ, हालांकि, हालांकि आप पास भी हो सकते हो, लेकिन अगर आपको स्कोरिंग करना है, आजकल के एग्जाम में आप पास होना इंपॉर्टेंट नहीं है, आपको स्कोर करना पड़ता है। तो अगर आपको ये पासिंग मार्क्स, अ, मिल भी जाएंगे लेकिन स्कोर करना पड़ेगा, तो कम से कम आप इस अभी भी तैयारी कर सकते हो। अगर आपको डिफिकल्ट गया होगा तो अभी भी आपके प्रिपरेशन शुरू कर दीजिए, 3-4 महीने continuous read, paper, newspaper read कीजिए, जो भी आपको डिफिकल्ट लगता है उसके वोकैब सर्च कीजिए, पैराग्राफ लिखिए, आपको ज़रूर इसका ज़रूर फ़ायदा होगा। चलिए, मो-, टोटल ओवरऑल तो english लैंग्वेज का जो आज का सेक्शन था वो तो डिफिकल्ट था ही था। आगे देखते हैं रीजनिंग। रीजनिंग में जैसे कि बता, रीजनिंग में लॉजिकल फोर सिटिंग अरेंजमेंट 27 मार्क्स के लिए पूछे गए थे। दोस्तों 40 मार्क्स में से, 40 क्वेश्चन में से अगर 27 अप्रोक्स अगर पड़े 25 से 27 क्वेश्चन अगर आपको सिटिंग अरेंजमेंट और पजल्स पे पूछे जा रहे हैं तो जस्ट इमेजिन कीजिए कि आपको पजल्स की कितनी तैयारी करनी है, सिट आपको पजल्स की कितनी तैयारी करनी है। जैसे कि सारे सारे को पता है कि सिलोजिज्म्स नहीं आया था, सिलोजिज्म्स सबको आता है, ठीक है। वो तो ऐसा होता है कि अगले दिन भी आपने आपका कंसेप्ट कर लिया, दो चार एग्जाम्पल सॉल्व कर लिया, तो आप नेक्स्ट टाइम पे कर सकते हो। यही उनको पता था कि जो आपको आता है वही उन्होंने नहीं डाला था, सिलोजिज्म नहीं डाला था। कोडिंग डिकोडिंग पाँच मार्क के लिए, डेटा सफिशिएंसी थ्री स्टेटमेंट डाले थे फोर मार्क्स के लिए। सो सिलोजिज्म नहीं थे, ऊपर से सिटिंग अरेंजमेंट और पजल ट्वेंटी सेवन मार्क्स, मतलब हाँ फिफ्टी परसेंट पेपर तो आपका पजल के ऊपर डिपेंड था। अगर एक एक और इसके ऊपर थर्टी मिनट्स टाइम आपको अलॉट किया गया था, forty marks forty question for fifty marks के लिए पूछा गया था और थर्टी मिनट्स उसको टाइम अलॉट था। तो अगर आप चार पाँच पजल भी अगर आप पकड़ ले तो पाँच मिनट का भी आपका एक पजल के लिए लगता है, तो पाँच पजल का आपको पच्चीस मिनट तो वही हो जाते हैं। आगे के पाँच मिनट में आप क्या, लेकिन अगर आपका पजल सॉल्व होता है पाँच मिनट के अंदर तो सो इमेजिन कीजिए पेपर काफ़ी डिफिकल्ट रहा होगा, लेकिन लोगों ने काफ़ी अच्छे से सॉल्व किया है। सो आप निश्चिंत होइए, अगर आपके पजल अच्छे सॉल्व आपने आपने कर लिए हैं तो आप निश्चिंत रहिए, ठीक है। आगे देखते हैं जनरल अवेयरनेस। जनरल अवेयरनेस ये काफ़ी इजी रहा। इजी रहा मतलब जिन लोगों का Study हुआ होगा, इजी रहा मतलब इजी उन्हीं को जाता है जो पढ़ाई करते हैं, ठीक है। ऐसा तो नहीं होता है कि क्वेश्चन बहुत ईजी है। क्वेश्चन इजी क्यों लगते हैं जनरल अवेयरनेस के, अगर आपने वो पढ़े हो, ठीक है। इजी लेवल भी रहता है उसका ज़्यादा। उसका आज का जो पेपर था वो जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर अवेयरनेस का थोड़ा इजी था। जनरल अवेयरनेस के लिए जो 40 मार्क्स के लिए पूछे गए थे, कम से कम लोगों का अटेम्प्ट 30 से 35 था आज का, ठीक है, 30 से 35 था। काफ़ी अच्छे क्वेश्चन पूछे गए थे। जैसे कि मैं आपको बता देता हूँ, हमने हमारे Capsule में भी लिया था, हमने जो जीके टेन हमने एक सीरीज शुरू की थी, उस वीडियोज़ में हमने काफ़ी क्वेश्चन लिए थे और काफ़ी क्वेश्चन पूछे भी गए। जैसे कि दो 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 सौ सात किलोमीटर बाइसिकल हाईवे उत्तर प्रदेश में बना है, मैंने काफ़ी अच्छी तरह से समझाया था। बॉलीवुड थीम पार्क जो दुबई में बना है, काफ़ी क्वेश्चन मैं बता सकता हूँ। हैंड इन हैंड जो युद्ध अभ्यास होता है वो इंडिया चाइना के बीच में, काफ़ी सवाल है। अगर आपको चाहिए होगा तो प्लीज़ आप हमें कमेंट में कीजिए, मैं पूरे के पूरे चालीस क्वेश्चन, चालीस के चालीस क्वेश्चन आपको एक सेपरेट वीडियो बना के आपको एक्सप्लेन कर दूंगा कि कौन से क्वेश्चन आपको पूछे गए थे। इससे आपका रिवीजन भी हो जाएगा। जैसे कि आगे चल के आपके जो भी एग्जाम है, Indian post payment bank, syndicate bank या फिर आईडीबीआई एग्जीक्यूटिव, आपको उसका फ़ायदा जरूर होगा। सो अगर आपको चाहिए ये पूरे चालीस क्वेश्चन, जैसे कि मैंने अभी आपको कुछ कुछ बता दिए, अगर आपको पूरे चाहिए होंगे तो प्लीज़ मुझे कमेंट में लिख के भेजिए, मैं आपके लिए वो वीडियो ज़रूर बना दूंगा। और कंप्यूटर अवेयरनेस के लिए देखा जाए तो कंप्यूटर अवेयरनेस काफ़ी ईजी था, ईजी था। सो ओवरऑल ये दो क्वेश्चन, दो सेक्शन ऐसे थे कि आप इसमें स्कोर कर सकते थे। तो इसके तो वेटेज ट्वेंटी मार्क्स था और इसका फोर्टी। अगर ये फोर्टी, अगर ये फोर्टी मार्क्स था, ठीक है, तो ये फोर्टी मार्क, फोर्टी मार्क्स में से फोर्टी मार्क्स जनरल अवेयरनेस और कंप्यूटर के twenty six out of sixty marks में से अगर आपका इसमें अगर फोर्टी भी आ जाता है, ठीक है, और फोर्टी फाइव आ जाता है, तो आपका काफ़ी अच्छा स्कोर आ जाता है, आप काफ़ी अच्छा लीड कर लेते हो। सो ये तो पूरा सीनियर होता है, लेकिन अगर आपको एग्ज़ाम अगर डिफिकल्ट गया है तो कोई दिक्कत नहीं है। मैं आपको कुछ पंक्तियाँ बताना चाहूँगा जिससे आप आगे की जो भी आपकी आप पढ़ाई करोगे उसमें आपको ज़रूर उसका फ़ायदा होगा। एक आप <clears throat> एक नॉर्मल अगर आप आज आज अगर आपका एग्ज़ाम हुआ है तो आप आज ब्रेक आपने लिया भी होगा, लेकिन आप अगर कर से पढ़ाई आपकी अगर कोई भी एग्ज़ाम हो, जैसे कि आईडीबीआई बैंक का executive, Indian post payment bank, so इन सारी चीज़ों के लिए <clears throat> आपने अगर पढ़ाई शुरू करनी है सो पढ़ाई किस तरह से करनी है, एक स्ट्रेटेजी बनाई है, आपको सिलेबस पहले तो पता होना चाहिए। और एक्सपेक्ट कीजिए कि अभी ये एक्सपेक्ट ही मत कीजिए आप कि आपको इजी एग्जाम आने वाला है कोई भी, ठीक है। हर साल के लिए कंपटीशन बढ़ता जा रहा है। सो आपको हरिवंश राय बच्चन जी की कुछ पंक्तियाँ आपको बता देता हूँ जिससे आपको आगे जीवन में या फिर अभी आ, आगे की पढ़ाई करने में काफ़ी आसानी हो जाएगी। चलिए आपको कुछ पंक्तियाँ सुनाता हूँ उनके। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। ठीक है, लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है। नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है, चढ़ती दीवारों पर सौ बार फिसलती है। मन का विश्वास रंगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना कभी ना अखरता है। आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो, क्या कमी रह गई देखो और सुधार करो। जब सफल ना हो नींद चैन को त्यागो तुम, संघर्षों का मैदान छोड़ कभी मत भागो तुम। कुछ किए बिना जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। सो फ्रेंड, आप होप नहीं छोड़ना है, आप पढ़ाई कीजिए, आप ज़रूर सक्सेस सक्सेस आपको मिलेगा। चलिए, thank you for watching this video. अगर आपको कोई भी क्यूरी हो तो प्लीज़ हमें मेल कीजिए और हमें कमेंट करके भेजिए, हम आपकी हेल्प ज़रूर करेंगे। ठीक है, हमारा मेल आईडी है study capsule fifteen at the rate Gmail dot com और आप हमें Facebook पे भी फॉलो कर सकते हो, W W dot Facebook dot com slash study capsule. Thank you for watching this video friends, have a good time.